हेलो क्लास, मैं पवन मिश्रा और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम Kothari Commission जो है, कोठारी आयोग का पार्ट टू करेंगे। इससे पहले के वीडियो लेक्चर में हमने Kothari Commission का पार्ट वन किया था कि कमीशन को कब बनाया गया, क्यों बनाया गया और क्या रीजंस थे जिसकी वजह से इस आयोग को बनाया गया। और आज के इस हम वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे कि जो जो कमीशन है, Kothari Commission ने भारतीय शिक्षा के संदर्भ में उसको बेहतर बनाने के लिए अपने कौन-कौन से सुझाव कमीशन ने भारत सरकार को दिए। तो हम एक एक करके उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम पॉइंट्स देख लेते हैं किन किन पॉइंट्स पर जो आयोग ने अपनी सिफारिशें भारत सरकार को दी थी। तो एक एक पॉइंट्स को हम देखते हैं। एजुकेशन एंड नेशनल ऑब्जेक्टिव, शिक्षा और राष्ट्र लक्ष्य को लेकर अपने सुझाव दिए। एजुकेशनल स्ट्रक्चर एंड स्टैंडर्ड को लेकर अपने सुझाव दिए। टीचर स्टेटस को लेकर, टीचर एजुकेशन को लेकर उसने सुझाव दिए। एनरोलमेंट एंड मैन पावर, विद्यार्थी संख्या और जनबल के संदर्भ में अपने सुझाव दिए। uh, उसके बाद इक्वलाइजेशन ऑफ एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी से संबंधित सुझाव दिए। एक्सपेंशन ऑफ स्कूल एजुकेशन की विद्यालय शिक्षा का विस्तार किस तरह से किया जा सकता है, स्कूल करिकुलम कैसा होना चाहिए, teaching methods, guidance and evaluation के संदर्भ में सुझाव दिए। हायर एजुकेशन को और किस तरह से बेहतर बनाया जा सकता है, वुमेन एजुकेशन के संदर्भ में सुझाव दिए, adult education, science education, agriculture education और vocational technical and engineering education. तो इन अलग-अलग जो पॉइंट्स पे जो Kothari Commission ने अपने सुझाव दिए, तो हम एक-एक पॉइंट्स पर हम अब बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं educational, education and national objective, शिक्षा और राष्ट्र लक्ष्य की शिक्षा के माध्यम से राष्ट्र लक्ष्य को कैसे प्राप्त किया जा सकता है। तो सबसे पहले है एजुकेशन एंड प्रोडक्टिविटी की शिक्षा और उत्पादकता कि इसमें कहा गया कि जो हमारा यूथ है, जो हमारे यहाँ पे लोग हैं, बच्चे हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा उनको एजुकेट किया जाना चाहिए, उनको साइंस एजुकेशन देनी चाहिए, उनको टेक्निकल एजुकेशन देनी चाहिए, एग्रीकल्चर की एजुकेशन देनी चाहिए, कॉमर्स एजुकेशन देनी चाहिए। तो इन अलग-अलग फील्ड्स में बच्चों को ट्रेन किया जाना चाहिए। तो अब लोग पढ़े लिखे होंगे, ह्यूमन को ह्यूमन रिसोर्स बढ़ा बनाया जाएगा, तो जो किसी भी देश के लिए बेहतर है और इससे उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, उसकी उत्पादकता में वृद्धि होगी। तो लोगों को एजुकेट किया जाए, उनको साइंस, टेक्नोलॉजी, एग्रीकल्चर, कॉमर्स, इन, इन अलग-अलग जो विषयों में उनको ट्रेन किया जाए, जिससे देश की उत्पादकता में वृद्धि हो सके। सोशल एंड नेशनल इंटीग्रेशन की शिक्षा के माध्यम से राष्ट्र एकता का विकास किया जाए, लोगों में ब्रदरहुड की फीलिंग डेवलप की जाए, एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट की जो फीलिंग है डेवलप किया जाए। तो एजुकेशन ऐसी हो जो देश में लोगों के बीच एकता की भावना को विकसित करे। Education and consolidation of democracy, शिक्षा व प्रजातंत्र की सुदृढ़ता की शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो लोकतंत्र को और मजबूत बनाए। तो किस क्या करना चाहिए कि बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दी जाए सबको, लोग ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेट होंगे, अवेयर होंगे, तो प्रजातंत्र की जो दृढ़ता है सुदृढ़ता है वो बढ़ेगी। तो बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दिया जाए, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जाए, जिससे प्रजातंत्र डेमोक्रेसी और मजबूत हो। इसके अलावा एजुकेशन एंड मॉडर्नाइजेशन, शिक्षा और आधुनिकीकरण की आधुनिक ज़रूरतों के हिसाब से वर्तमान और भविष्य को देखते हुए शिक्षा में बदलाव लाया जाए, क्योंकि अभी तक जो शिक्षा व्यवस्था चल रही थी पुरानी चल रही थी अंग्रेजों के समय की, अब उसमें बदलाव की ज़रूरत है। तो आधुनिक युग में हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हम जा रहे हैं, तो समय की ज़रूरतों के हिसाब से शिक्षा में भी बदलाव लाया जाए और प्रेजेंट और फ्यूचर को देखते हुए शिक्षा को भी आधुनिक बनाया जाए। नई नई टेक्नोलॉजी है उससे वो शिक्षा में लाया जाए, ताकि बच्चे की जो हम देखें कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो है उसकी नॉलेज बच्चों को दी जाए, ताकि देश आगे बढ़ सके। इसके अलावा एक और साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात की गई तो development of social moral and spiritual values की साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साथ साथ बच्चों में वैल्यूज़ भी डेवलप किए जाएं। इसके बाद जो Kothari Commission ने जो एजुकेशन का एक कॉमन स्ट्रक्चर दिया ten plus two plus three कि टेन ईयर की एक जनरल एजुकेशन सभी बच्चों को दी जाए। उसके बाद फिर बच्चे अपना इंटरेस्ट के हिसाब से जिस फील्ड में एरिया में जाना चाहते हैं तो plus two higher secondary level पे अपने अपने हिसाब से बच्चे कॉमर्स, साइंस, आर्ट्स अलग अलग फील्ड में जा सकते हैं। और उसके बाद एक कॉलेज की जो जनरल एजुकेशन थ्री ईयर की अंडर ग्रेजुएट, तो इस कमीशन ने three ten plus two plus three का एक स्ट्रक्चर दिया। आज के समय में भी हम कॉलेज में देखेंगे, स्कूल में देखेंगे तो इस स्ट्रक्चर को फॉलो किया जाता है, जहाँ पे टेन ईयर की एक कॉमन एजुकेशन सबको दी जाती है। उसके बाद फिर बच्चा अपने इंटरेस्ट के हिसाब से अलग अलग फील्ड में जाता है प्लस टू, और इसके बाद कॉलेज लेवल की प्लस थ्री। इसके अलावा कमीशन ने बोला कि जो स्कूल में फर्स्ट क्लास में जो एडमिशन की मिनिमम एज होनी चाहिए सिक्स ईयर होनी चाहिए। उसके बाद स्कूल लेवल पर pre primary, primary, secondary, higher secondary के लिए जो कमीशन ने जो अलग अलग ड्यूरेशन बताया कि प्री प्राइमरी जो होनी चाहिए वन टू थ्री ईयर की, primary education four to five year की, upper primary two to three year, secondary general two year और secondary education for vocational stream two to three year और higher secondary education general two year और फिर vocational two to three year. तो इस तरह का एक स्कूल का स्ट्रक्चर कमीशन ने बताया।
और उसके बाद अगर हम कॉलेज एजुकेशन की हम बात करते हैं तो ten plus two plus three का स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया। Degree under graduate three years का, पोस्ट ग्रेजुएट जो है टू टू थ्री इयर्स का होना चाहिए और जो रिसर्च है वो टू टू थ्री इयर्स का होना चाहिए। स्टेटस ऑफ टीचर, अध्यापक की स्थिति में किस तरह से बदलाव करना है, तो इसके संदर्भ में जो कमीशन ने अपने सुझाव दिए कि टीचर्स की पे स्केल को अच्छा किया जाए और उनकी जो condition of work and services की जो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन है कि शिक्षकों की न्यूनतम पात्रता योग्यता है प्राइमरी लेवल पे, secondary, higher secondary, college level पे, तो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन को डिसाइड किया जाए कितनी होनी चाहिए, वर्कलोड कितना होना चाहिए टीचर्स का, प्रमोशन किस बेस पर होना चाहिए और उनके लिए रेजिडेंस फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाए, टीचर्स को मोटिवेट करने के लिए उनके लिए नेशनल प्राइजेस, राष्ट्रीय पुरस्कार उनको दिए जाएं और प्रोफेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम की स्किल डेवलप के लिए, टीचर्स की स्किल डेवलपमेंट के लिए इस तरह के प्रोफेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाए जाएं और टीचर्स को तमाम प्रकार की सुविधाएं, T A, H R A, medical, P F, insurance, इस तरह की सुविधाएं उनको प्रदान की जाएं। फिर टीचर एजुकेशन के संदर्भ में जो कमीशन ने अपने सुझाव दिए कि टीचर एजुकेशन, चाहे डी एल एड की बात करते हैं, बी एड, एम एड, ये बिल्कुल फ्री एजुकेशन दिया जाए बच्चों को ताकि टैलेंटेड बच्चे भी आगे फ्यूचर में टीचर बन सकें, किसी के सामने किसी प्रकार की कोई पैसे की कमी ना हो, तो फ्री एजुकेशन दी जाए। डिफरेंट करिकुलम की D El Ed, B Ed, M Ed की अलग-अलग कोर्सेज के लिए अलग-अलग करिकुलम होना चाहिए। पीरियड ऑफ ट्रेनिंग की अलग-अलग डी एड की जैसे हम बात करते हैं, डी एल एड की बात करते हैं, टू इयर्स का होना चाहिए, बी एड वन ईयर का होना चाहिए, लेकिन आगे फ्यूचर में उसको टू ईयर का किया जाए और एम एड जो है वन एंड हाफ ईयर की होनी चाहिए। बच्चों के लिए स्कॉलरशिप एंड लोन, ऋण और छात्रवृत्तियों की व्यवस्था की जाए और लाइब्रेरी और जो लैब है उसको इम्प्रूव किया जाए, उसको अच्छा बेहतर बनाया जाए। इसके अलावा S B T will be stabilise in state कि हर स्टेट में, हर राज्य में एक state board of teacher education बनाया जाए कि प्रत्येक राज्य में शिक्षक शिक्षा परिषद की स्थापना की जाए और इसका काम क्या है कि उस राज्य में जो टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है उसको, उसको उसकी निगरानी करे, उसको और बेहतर बनाने का प्रयास करे, उसमें गुणवत्ता लाए और टीचर एजुकेशन के संदर्भ में जो नियम बनाने का जो कार्य है स्टेट में वो एसबीटी का होना चाहिए। तो स्टेट में शिक्षक शिक्षा को और बेहतर बनाने के लिए state board of teacher education हर राज्य में बनाया जाना चाहिए। स्कूल फॉर टीचिंग प्रैक्टिस की जिन स्कूल्स में बच्चों को टीचिंग प्रैक्टिस कराई जाए, जो टीचर ट्रेनीज हैं, तो वो स्कूल रिकॉग्नाइज होने चाहिए, मान्यता प्राप्त स्कूल होने चाहिए। टीचर्स एलिजिबिलिटी की अलग-अलग स्तर पर प्राइमरी टीचर्स के लिए, secondary, higher secondary, college teachers की जो एलिजिबिलिटी है उसको डिसाइड किया जाए।
तो ट्रेनिंग फॉर अनट्रेंड टीचर की उस समय में बहुत सारे जो टीचर्स ऐसे थे जो स्कूल्स में पढ़ा रहे थे लेकिन वो ट्रेंड नहीं थे, तो उन टीचर्स को भी ट्रेंड करने के लिए, उन टीचर्स को भी ट्रेंड करने के लिए शॉर्ट टर्म कोर्सेज, अलग-अलग प्रोग्राम चलाए जाएं, कोर्सेज चलाए जाएं ताकि अनट्रेंड टीचर्स को भी ट्रेन किया जा सके। इसके बाद student enrolment and man power की विद्यार्थी संख्या और जनबल की विद्यार्थी की संख्या में वृद्धि करने के लिए और ह्यूमन को ह्यूमन रिसोर्स बनाने के लिए आ, क्या किया जाए, तो free and compulsory education for all children for the initial seven year कि सभी बच्चों को आ, जो primary and upper primary education है बिल्कुल फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन सबको दी जाए कि मतलब बच्चे जो हैं सात वर्ष से लेकर चौदह वर्ष तक की जो उनकी एजुकेशन है उनको बिल्कुल फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन बच्चों को दी जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को एजुकेट किया जा सके। इसके अलावा secondary and higher secondary only for deserving student कि प्राइमरी के बाद जो बच्चा सेकेंडरी एजुकेशन लेना चाहता है, सभी को नहीं, जो लेना चाहता है सिर्फ उसी को सेकेंडरी एजुकेशन दी जाए, जो डिजर्विंग है और जो इंटरेस्टेड है सिर्फ उसी को सेकेंडरी एजुकेशन दी जाए, और जो इंटरेस्टेड नहीं है और जो आगे नहीं पढ़ना चाहता उसके लिए वोकेशनल कोर्सेज चलाए जाएँ। Expansion of vocational professional and technical education की व्यावसायिक तकनीकी और जीविका संबंधी शिक्षा का विकास करना है, तो इसमें एक टारगेट लिया गया था कि सेकेंडरी लेवल पे कम से कम ट्वेंटी परसेंट स्टूडेंट को वोकेशनल एजुकेशन दी जाए और हायर सेकेंडरी लेवल पे फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट को वोकेशनल एजुकेशन दी जाए। तो व्यावसायिक तकनीकी और, और जो जीविका संबंधी जो शिक्षा है इसका विकास करने की बात की गई और इलिटरेसी निरक्षरता का निरक्षरता का उन्मूलन करने की बात की गई कि देश विकास पथ पर तभी आगे बढ़ सकता है जब यहाँ की जो निरक्षरता है, इलिटरेसी है, उसको ख़त्म किया जाए। और फिर अडल्ट एजुकेशन प्रोग्राम, जो भी पंद्रह साल से ऊपर के जो लोग हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं उनको एजुकेट करने के लिए अडल्ट एजुकेशन प्रोग्राम चलाया जाए। इसके अलावा इक्वलाइजेशन ऑफ एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी, शैक्षिक अवसरों की समानता के लिए जो सुझाव दिए, फ्री एजुकेशन की सबको फ्री एजुकेशन दी जाए, प्राइमरी अपर प्राइमरी जो है वो फ्री एजुकेशन सबको दी जाए अप टू सेवन्थ क्लास। और प्रोविज़न फॉर स्कॉलरशिप, छात्रवृत्तियों की व्यवस्था की जाए, जो गरीब बच्चे हैं या जो टैलेंटेड बच्चे हैं उनके लिए स्कॉलरशिप की व्यवस्था की जाए। और बच्चों को प्राइमरी स्कूल्स में बच्चों को टेक्स्ट बुक और स्टेशनरी का सामान बिल्कुल फ्री दिया जाए और लड़कों के समान गर्ल्स को भी, लड़कियों को भी समान एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी, समान शैक्षिक अवसर प्रदान किए जाएं।
और mobile school should be set up for education of tribal people, कि जो ट्राइबल एरिया है, जो आदिवासी क्षेत्र है, वहाँ पे बच्चों को एजुकेट करने के लिए, क्योंकि आपने देखा होगा ये ट्राइबल एरिया फैले होते हैं, तो एक मोबाइल स्कूल की स्थापना की जाए। तो मोबाइल स्कूल एक तरह का वैन होते हैं, चलता फिरता वैन, उसमें सारी एजुकेशनल जो टीचिंग एड्स होती हैं, सारी सुविधाएँ उसमें होती हैं। तो वो एक चलता फिरता स्कूल होता है जो वैन के द्वारा एक चलती फिरती क्लासरूम होती है। तो वहाँ पे आ, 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 इसको मोबाइल स्कूल कहा जाता है उस चलती फिरती वैन को, कि जो ट्राइबल एरिया है, जो रिमोट एरिया है, वहाँ पे इस तरह का स्कूल चलाया जाए, मोबाइल स्कूल चलाया जाए। जैसे हमने देखा है फिल्मों में देखते हैं कि जो वैन में ही घर होते हैं बड़े बड़े, जैसे हम टेंपो देखते हैं तो उसको एक घर के रूप में सब डेवलप करते हैं, चलता फिरता घर। तो इसी तरह का एक मोबाइल स्कूल भी बनाया जाए ट्राइबल एरिया में, जो अलग अलग जगहों पर जाकर वहाँ पे बच्चों को एजुकेट करे। तो एक तरह का मोबाइल स्कूल मतलब चलता फिरता स्कूल होना चाहिए, ताकि ट्राइबल एरिया में भी लोगों को एजुकेट किया जा सके। अब एक्सपेंशन ऑफ स्कूल एजुकेशन, विद्यालय शिक्षा का विस्तार किस तरह से किया जाए। तो सबसे पहले expansion of pre primary education, पूर्व प्राथमिक शिक्षा का विस्तार किस तरह से किया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा primary schools, pre primary schools खोले जाएं और जो गवर्नमेंट है लोगों को मोटिवेट करे स्कूल खोलने के लिए, उनकी मदद करे। इसके अलावा प्रत्येक राज्य में गवर्नमेंट इस तरह के एजुकेशन सेंटर खोले जहाँ पे जो यूथ है उसको प्री प्राइमरी स्कूल के लिए, प्री प्राइमरी एजुकेशन के लिए उनको टीचर ट्रेनिंग दी जा सके। और इसके अलावा प्री प्राइमरी लेवल पे रिसर्च एंड इनोवेशन को भी ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जाए। तो इस तरह से प्री प्राइमरी एजुकेशन का विस्तार किया जा सकता है। एक्सपेंशन ऑफ प्राइमरी एजुकेशन की प्राइमरी स्कूल्स ज़्यादा से ज़्यादा खोले जाएं, हर वन किलोमीटर के डिस्टेंस पे एक प्राइमरी स्कूल ओपन किया जाए और थ्री किलोमीटर के डिस्टेंस पे एक अपर प्राइमरी मतलब सिक्स टू एट क्लास का जो स्कूल है वो खोले जाएं। और जो बच्चा जो है प्राइमरी एजुकेशन कंप्लीट करके आगे नहीं पढ़ना चाहता तो उसके लिए वोकेशनल कोर्सेज का अरेंजमेंट किया जाए। तो एक कोशिश की जाए प्राइमरी स्कूल का, के विस्तार के लिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को एडमिशन दिया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल खोले जाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पढ़ लिख सकें। उसके बाद एक्सपेंशन ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन, तो सेकेंडरी एजुकेशन सिर्फ उन्हीं बच्चों को दी जाए जो प्राइमरी एजुकेशन के बाद सेकेंडरी पढ़ना चाहते हैं, जो पढ़ने के इच्छुक हों उन्हीं को सेकेंडरी एजुकेशन दी जाए। इसके अलावा जो बच्चा प्राइमरी के बाद आगे नहीं पढ़ना चाहता तो उसके लिए वोकेशनल कोर्सेज चलाए जाएं। तो इसमें एक बात की गई कि जो सेकेंडरी एजुकेशन है उसका वोकेशनलाइजेशन किया जाए, कि जो माध्यमिक शिक्षा है उसका व्यावसायीकरण किया जाए और बच्चों को व्यावसायिक कोर्स भी उनको सिखाया जाए ताकि बच्चा फ्यूचर में अपनी जीविका उपार्जन कर सके। तो इसके बाद जब सेकेंडरी एजुकेशन के बाद बच्चा हायर सेकेंडरी में जाए तो एक गवर्नमेंट का टारगेट था कि सेकेंडरी एजुकेशन का अगर वोकेशलाइजेशन वोकेशलाइजेशन व्यवसायीकरण किया जाए तो कम से कम 20 परसेंट बच्चों को वोकेशनल एजुकेशन दिया जाए और यही बच्चा जब आगे हायर सेकेंडरी में जाता है तो कम से कम हायर सेकेंडरी में पचास परसेंट, फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट को वोकेशनल एजुकेशन दिया जाए। तो इस तरह से सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी एजुकेशन के एक्सपेंशन विस्तार की बात की गई और इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इस तरह के सेकेंडरी हायर सेकेंडरी को और विस्तार के लिए योजनाएँ बनाई जाएँ, कार्यक्रम चलाए जाएँ। तो इस तरह से कमीशन ने स्कूल एजुकेशन के एक्सपेंशन उसके विस्तार की बात कही। अब हम स्कूल करिकुलम की बात करते हैं तो अलग अलग स्तर के लिए करिकुलम बनाया गया। सबसे पहले प्री स्कूल एजुकेशन की बात करते हैं तो प्री स्कूल में जैसे बच्चों को कपड़े कैसे पहनना है, वियरिंग है, खाना कैसे है, क्लीनलीनेस है, साफ़ सफाई और गेम्स, क्रिएटिव वर्क, इस तरह की एजुकेशन दी जाए। और फिर वही बच्चा जब प्राइमरी एजुकेशन में आए, लोअर हम बात करते हैं प्राइमरी में आए, कक्षा क्लास वन टू फोर की हम बात करते हैं, तो वन टू फोर में उसको क्या किया जाए कि उसको एक लैंग्वेज की नॉलेज दी जाए जो उसकी मदर टंग है उसके बारे में उसको बताया जाए। इसके अलावा उसको जो मैथ्स है, मैथ्स की एजुकेशन दी जाए, E V S environment study है, फिजिकल साइंस है, इस तरह की एजुकेशन बच्चों को दी जाए। और उसके बाद फिर हम लोअर प्राइमरी स्टेज की बात की। उसके बाद अगर हम हायर प्राइमरी स्टेज की बात करते हैं तो हायर प्राइमरी स्टेज का मतलब है क्लास फिफ्थ टू एट। तो हायर प्राइमरी स्टेज पर बच्चों को दो लैंग्वेज सिखाया जाए, एक मदर टंग या रीजनल लैंग्वेज, दूसरी हिंदी और इंग्लिश। इसके अलावा बच्चों को maths, science, social science, art, work experience, physical education, moral education, इस तरह की शिक्षा हायर प्राइमरी स्टेज पर दी जाए, मतलब क्लास फिफ्थ टू सेवन्थ। इसके बाद फिर हम बात करते हैं लोअर सेकेंडरी स्टेज की। लोअर सेकेंडरी स्टेज का मतलब है क्लास एट टू टेंथ। तो लोअर सेकेंडरी स्टेज पर बच्चों को थ्री लैंग्वेज सिखाई जाए। थ्री लैंग्वेज, एक रीजनल लैंग्वेज या मदर टंग, दूसरी हिंदी या इंग्लिश, और तीसरी मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज हो सकती है, कल्चरल लैंग्वेज संस्कृत, उर्दू। इसके अलावा कोई फॉरेन लैंग्वेज भी हो सकती है। और उसके बाद फिर बच्चों को इसके अलावा क्या क्या सिखाया जाए, उनको maths, science, social science, art, work experience, physical, moral, तो इस तरह की एजुकेशन बच्चों को दी जाए। तो एक हमने देखा कि एक टेन ईयर का एक जो कॉमन करिकुलम है जो सभी बच्चों के लिए है, जिसमें लैंग्वेज है और इसके अलावा maths, science, social science, physical education, moral education, work, तो ये एक कॉमन है जो बच्चों को स्टार्टिंग से ही टेंथ क्लास तक दी जाए। अब इसके बाद हम बात करते हैं हायर सेकेंडरी स्टेज की, उच्च माध्यमिक स्तर की। तो हायर सेकेंडरी स्टेज पर बच्चों को टू लैंग्वेज की नॉलेज दी जाए, एक मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज, दूसरी कोई बाहर फॉरेन लैंग्वेज या क्लासिकल लैंग्वेज, संस्कृत, उर्दू, पंजाबी, इस तरह की हो सकती है। और इसके अलावा कोई भी तीन जो अलग सब्जेक्ट है, two language plus three subject, वो subject geography, sociology, physics, mathematics, geology, home science, biology, chemistry, psychology, economics, history, कुछ भी, कोई भी तीन सब्जेक्ट बच्चा ले सकता है। तो इस तरह से अलग अलग स्टेज पर करिकुलम को डिसाइड किया गया। थ्री लैंग्वेज फार्मूला, त्रिभाषा सूत्र, जिसमें एक मदर टंग है, दूसरी जो है इंग्लिश या हिंदी है, और तीसरी जो है जो पहली और दूसरी भाषा के रूप में बच्चों को नहीं पढ़ाई जा रही। तो जैसे आप सबने भी स्कूल में थ्री लैंग्वेजेस पढ़े होंगे एक सेकेंडरी स्टेज में, जिसमें पहली हिंदी या आपकी मदर टंग जो भी हो सकती है, मदर टंग या रीजनल लैंग्वेज, सेकेंड हिंदी या इंग्लिश, और थर्ड जो है उर्दू, संस्कृत, कोई फॉरेन लैंग्वेज हो सकती है, या वो लैंग्वेज जो आप पहली और दूसरी लैंग्वेज के रूप में नहीं पढ़ रहे। तो स्टडी ऑफ लैंग्वेज। अब इसके बाद हम बात करते हैं टीचिंग मेथड्स की बात करते हैं। तो इम्प्रूवमेंट इन टीचिंग मेथड्स की शिक्षण विधियों में सुधार किया जाए, जो पुरानी रोट रोट मेथड चले आ रहे हैं, रट्टा विधि, उसको सुधार किया जाए। टीचिंग मेथड्स फ्लेक्सिबल होने चाहिए और जो नए टीचिंग मेथड्स है उसकी बारे में नॉलेज देने के लिए, अवेयर करने के लिए समय समय पर वर्कशॉप चलाए जाएँ, सेमिनार, कॉन्फ्रेंसेस चलाए जाएँ, ताकि टीचर्स का जो स्किल डेवलप किया जा सके, उनको नए नए मेथड से परिचित कराया जा सके। और जो इसके अलावा जो स्कूल्स की टेक्स्ट बुक है उसमें इम्प्रूवमेंट किया जाए, जो एन सी आर टी की जो गाइडलाइंस है उसको फॉलो किया जाए। और हर स्टेट में एक टेक्स्ट बुक कमेटी है जो इस चीज़ को देखे, जो पाठ्यपुस्तक की जांच करे। और इसके अलावा जो टैलेंटेड लोग हैं, जो प्रतिभाशाली लोग हैं, उनको जो स्कूल की टेक्स्ट बुक लिखने के लिए मोटिवेट किया जाए। और गाइडेंस की जो गाइडेंस प्रोग्राम है, प्राइमरी स्कूल से ही एक गाइडेंस प्रोग्राम चलाए जाने चाहिए और सेकेंडरी लेवल पे कम से कम दस स्कूल के लिए एक काउंसलर को अपॉइंट करना चाहिए, क्योंकि बच्चों को समय समय पे गाइडेंस काउंसलिंग की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा जो टीचर ट्रेनिंग कोर्सेज हैं, डी एड है, D L Ed, B Ed, M Ed, उसमें भी गाइडेंस काउंसलिंग को एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ाया जाए। और जो इवेल्यूशन है, जो उस टाइम के जो जो परीक्षा प्रणाली थी, जो एग्जामिनेशन सिस्टम था, रिटर्न एग्जाम जो होते थे, तो उसमें इम्प्रूवमेंट लाया जाए, उसमें सुधार किया जाए। और जो बच्चा है उनकी जो अचीवमेंट्स हैं, उनका जो टैलेंट है, उसको नापने के लिए एग्ज़ाम्स के अलावा और भी अलग अलग विधियों की विधियों नए नए जो मेथड्स हैं उसको उसको उस उसके थ्रू बच्चों की जो अचीवमेंट है, उनका टैलेंट है, उसको ऑब्जर्व किया जाए, देखा जाए। सिर्फ लिखित परीक्षाओं पर ही को आधार मानकर ही ना रहा जाए और अलग अलग जो टेस्ट हैं उसके द्वारा जो बच्चों की प्रतिभा की जांच की जाए। तो जो उस टाइम की जो परीक्षा प्रणाली थी उसमें सुधार की जाने की बात की इस कमीशन ने, कि एक्सटर्नल के साथ साथ इंटरनल्स को भी वैल्यू देने की बात कही गई।
इसके बाद हायर एजुकेशन की बात करते हैं तो ऑब्जेक्टिव्स ऑफ यूनिवर्सिटीज़ की यूनिवर्सिटी का ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ट्रेन करें और जो भी राष्ट्र की ज़रूरतें हैं, देश की ज़रूरतें हैं, उसके हिसाब से बच्चों को जो अलग अलग जो स्ट्रीम है, साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स अलग अलग जो है बच्चों को एजुकेट करें और उनकी उनकी जो स्किल को डेवलप करें। नई यूनिवर्सिटीज़ हैं, नई नई यूनिवर्सिटीज़ की स्थापना करना है और जो यूनिवर्सिटी जो यूनिवर्सिटीज़ अच्छा काम कर रही हैं, जहाँ पे रिसर्च इनोवेशन को पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, उन यूनिवर्सिटीज़ को मेजर यूनिवर्सिटीज़ के रूप में, वरिष्ठ विद्यालयों के रूप में उनकी, उनका विकास करना और जिन यूनिवर्सिटीज़ का वरिष्ठ विद्यालयों के रूप में विकास हो जाए, मेजर यूनिवर्सिटी के रूप में उनको मान्यता दी जाए, तो उनका जो सारा फंड है यूजीसी करेगा, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन करेगा। Improvement of colleges and universities की उस टाइम के महाविद्यालय और विश्वविद्यालयों में सुधार करना है और शिक्षण में सुधार करना है। इम्प्रूवमेंट इन इवेल्युएशन, मूल्यांकन, जो उस टाइम की जो प्रचलित मूल्यांकन पद्धति थी, इवेल्युएशन जो स्ट्रक्चर था, जो सिस्टम था, उसमें सुधार करना है और जो मूल्यांकन के जो नए तरीके हैं उसको अपनाना है। और मीडियम ऑफ एजुकेशन की अंडर ग्रेजुएट लेवल पर जो बच्चों को रीजनल लैंग्वेज या मदर टंग में उनको जो शिक्षा का माध्यम होना चाहिए, रीजनल लैंग्वेज या मदर मदर टंग। और जब बच्चा वही ग्रेजुएशन के बाद पोस्ट ग्रेजुएशन और हायर एजुकेशन की तरफ और जाए तो उसकी जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन वो इंग्लिश ही होना चाहिए। और इसके बाद सिस्टम ऑफ सेलेक्टिव एडमिशन की जो उन बच्चों को विश्वविद्यालयों में एक ऐसी प्रणाली विकसित की जाए कि जो बच्चा टैलेंटेड है और जो आगे पढ़ना चाहता है सिर्फ उन्हीं बच्चों को एजुकेशन दी जाए। तो इसके लिए चाहे एंट्रेंस एग्जामिनेशन, मेरिट बेस्ड, तो इस तरह की चीज़ें की जा सकती हैं। यूनिवर्सिटी ऑटोनॉमी की विद्यालयों को ज़्यादा से ज़्यादा स्वतंत्रता दी जाए, उनको एडमिशन के को लेकर, नए कोर्सेज को चलाने को लेकर ज़्यादा से ज़्यादा उनको ऑटोनॉमी स्वतंत्रता दी जाए ताकि यूनिवर्सिटी अच्छा काम कर सकें। फिर वुमेन एजुकेशन की बात, तो उनके लिए स्कॉलरशिप, अलग कॉलेज खोले जाएं, अलग विद्यालय खोले जाएं और हॉस्टल फैसिलिटीज़ उनको प्रोवाइड की जाएं। फिर अडल्ट एजुकेशन को लेकर कि नीड ऑफ अडल्ट एजुकेशन की एक राष्ट्र का विकास तभी हो सकता है जब वहाँ के सभी लोग एजुकेट हों। तो इसलिए एजुकेशन एक लॉन्ग टर्म एजुकेशन जीवन भर चलने वाली एक प्रक्रिया है, लॉन्ग लाइफ प्रोसेस है। तो इसलिए अडल्ट को भी जो पंद्रह साल से ऊपर के लोग हैं उनको भी एजुकेशन दी जाए और उनके लिए अरेंजमेंट फॉर अडल्ट एजुकेशन की जो विद्यालय हैं, विद्यालय का जब समय ख़त्म हो जाता है बच्चों की छुट्टी के बाद, उनको कम्युनिटी सेंटर के रूप में डेवलप किया जाए और विद्यालय शुरू होने से पहले या ख़त्म होने के बाद वहाँ पर अडल्ट एजुकेशन का अरेंजमेंट किया जाए।
जो पंद्रह साल से ऊपर के लोग हैं और कोरस्पॉन्डेंस कोर्सेज चलाए जाएँ। Role of university in adult education की विश्वविद्यालयों को भी इनिशिएटिव लेना चाहिए और अपने यहाँ पे अडल्ट एजुकेशन प्रोग्राम चलाने चाहिए और अपने यहाँ पे डिपार्टमेंट्स भी बनाने चाहिए, जिनका काम है कि जो वयस्क हैं उनको शिक्षित करना। तो यूनिवर्सिटीज़ को भी इस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए और अगले बीस सालों में जो निरक्षरता है उसको ख़त्म किया जाना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा पुस्तकालय, लाइब्रेरी ओपन किए जाएँ, पब्लिक लाइब्रेरी ओपन किए जाएँ ताकि लोगों में पढ़ने की प्रवृत्ति का विकास हो सके। इसके अलावा साइंस एजुकेशन को बढ़ावा दिया जाए क्योंकि आ, इस आयोग ने साइंस एजुकेशन को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बताया, विज्ञान शिक्षा की महत्ता को बताया कि उसका मानना था कि it is related to the development of country कि साइंस टेक्नोलॉजी जिस देश में साइंस एंड टेक्नोलॉजी जितनी ज़्यादा बढ़ती है उस देश का विकास उतनी तेज़ी से होता है। तो it is related to the development of country. Increase the number of science student, विज्ञान के विद्यार्थियों की संख्या में वृद्धि करना और science laboratories school college level पे जो साइंस की लेबोरेटरीज हैं, नई नई लेबोरेटरीज को बनाना और जो पुरानी लेबोरेटरीज हैं उसको और ज़्यादा मॉडर्न करना। Training of teachers for improvement in science education की जो कॉलेज और स्कूल लेवल पे जो टीचर्स हैं उनको और ट्रेन करना ताकि साइंस एजुकेशन को और बेहतर बनाया जा सके। और stabilize establishment of higher learning centres for science education, विज्ञान शिक्षा के लिए उच्च अध्ययन केंद्रों की स्थापना करना। फिर एग्रीकल्चर एजुकेशन को लेकर at least one agriculture university should be establish in state कि हर राज्य में कम से कम एक विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी होनी चाहिए जहाँ पर एग्रीकल्चर में और बेहतर बेहतरी के लिए रिसर्च प्रोग्राम चलाए जाने चाहिए। और प्रैक्टिकल के थ्योरी के साथ साथ थ्योरेटिकल के साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज पे भी ज़्यादा बल दिया जाना चाहिए। और establishment of training centres for teacher of agriculture education, कृषि शिक्षा के अध्यापकों के लिए प्रशिक्षण केंद्रों की स्थापना की जाए। और जो पुराने कृषि महाविद्यालय हैं, जो कॉलेजेस हैं, उसको अच्छा बनाया जाए। और जो कृषि शिक्षा है, एग्रीकल्चर एजुकेशन है, उसको विद्यालयों की समान शिक्षा का अभिन्न अंग होना चाहिए कि विद्यालयों में भी वो प्रदान की जानी चाहिए। और जो भी ग्रामीण रूरल एरिया में जो पॉलिटेक्निकल जो कॉलेजेस हैं, संस्थान हैं, वहाँ पे भी कृषि शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए। इसके अलावा vocational technical and engineering education के संदर्भ में सुझाव दिया कि complete vocational education courses at school level, कि सेकेंडरी एजु स्कूल लेवल पर सेकेंडरी एजुकेशन को वोकेशनलाइजेशन ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन, माध्यमिक शिक्षा का व्यवसायीकरण किया जाए और सेकेंडरी लेवल पे आ, कम से कम 20 परसेंट बच्चों को जो है स्टूडेंट को वोकेशनल एजुकेशन दी जाए और हायर सेकेंडरी लेवल पे फिफ्टी परसेंट बच्चों को वोकेशनल एजुकेशन दी जाए। इसके अलावा शॉर्ट टर्म कोर्सेज की व्यवस्था की जाए, जिन बच्चों का शिक्षा में मन नहीं है उन बच्चों को वोकेशनल कोर्सेज प्रोवाइड की जाए। और extension of training facilities in industrial training institute की औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में प्रशिक्षण की सुविधाओं का विस्तार किया जाए। Establishment of new polytechnics in industrial area की जो इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ पे नई पॉलिटेक्निकों की औद्योगिक क्षेत्र में स्थापना ताकि बच्चों को प्रैक्टिकल थ्योरेटिकल के साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज भी दी जा सके। Various vocational training programme for student finish finishing school education की जो बच्चा जब स्कूल एजुकेशन कंप्लीट करता है तो उसके बाद इस तरह के अलग अलग व्यावसायिक प्रशिक्षण कार्यक्रम के तहत उनको ट्रेन किया जाए ताकि फ्यूचर में उनके जॉब के अवसर और ज़्यादा बढ़ जाएँ। Provision of education related to agro based industry in polytechnics operating in rural areas कि ग्रामीण क्षेत्रों में चलने वाले पॉलिटेक्निकों में कृषि आधारित उद्योगों से संबंधित शिक्षा प्रदान की जाए। इम्प्रूवमेंट इन इंजीनियरिंग कॉलेज की जो इंजीनियरिंग कॉलेज है उसमें सुधार किया जाए और changes in the curriculum of engineering college as per the current requirement की वर्तमान जरूरतों के हिसाब से इंजीनियरिंग शिक्षा के पाठ्यक्रम में भी बदलाव किया जाए। प्रॉपर ट्रेनिंग फॉर स्टूडेंट विद्यार्थियों के लिए प्रशिक्षण की उचित व्यवस्था की जाए। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने देखा कि KothariCommission ने अलग अलग क्षेत्रों में क्या क्या सुझाव दिए कि चाहे स्कूल एजुकेशन है, कॉलेज एजुकेशन है, अडल्ट एजुकेशन है, गर्ल्स टेक्निकल, इस तरह की अलग अलग शिक्षा व्यवस्था के बारे में उसने बात की और इसको किस तरह से सुधारा जा सकता है, तो उसने अपने सुझाव दिए। अब इसका जो पार्ट थ्री है उसमें हम देखेंगे कि जो KothariCommission है इसका भारतीय शिक्षा पर क्या असर, क्या इम्पैक्ट पड़ा। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।